स्वास्थ्य, शिक्षा और समाज कल्याण मंत्री सेगाना ईटो ने आज सुंबल में समीक्षा बैठक के दौरान कहा कि सरकार जल्द ही एक नई ट्रांसफर नीति लाएगी, जिससे Jammu Kashmir में विभिन्न विभागों के कर्मचारियों की स्थानांतरण संबंधी समस्याओं का समाधान किया जा सकेगा। उन्होंने बताया कि कठिन क्षेत्रों में वर्षों से काम कर रहे कर्मचारियों को प्राथमिकता के आधार पर स्थानांतरित किया जाएगा। मंत्री ईटो ने जीरी से सुंबल में लगभग 10 करोड़ रुपए की लागत से बने ऑडिटोरियम का उद्घाटन किया। इसके अलावा हाजिन समुदाय स्वास्थ्य केंद्र का दौरा करते हुए उन्होंने जनता को आश्वासन दिया कि पिछले कुछ महीनों से खराब पड़ी डायलिसिस मशीन कल से फिर से चालू हो जाएगी। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की तीसरी बटालियन ने आज बांदीपुरा में युवा छात्रों के लिए 15 दिवसीय ड्राइविंग कौशल कोर्स का आयोजन किया। इस कोर्स का उद्देश्य हाशिए पर रहने वाले समुदायों के छात्रों को निःशुल्क ड्राइविंग कौशल सिखाना है। Commander third battalion Vimal Pawar ने मीडिया से बातचीत में कहा कि इस कोर्स से छात्रों को ड्राइविंग कौशल सीखने का अवसर मिलेगा, जो आज के समय में महत्वपूर्ण है। Jammu Kashmir के स्कूल शिक्षा निदेशालय ने समग्र शिक्षा पहल के तहत मुख्य शिक्षा अधिकारी पुलवामा के सहयोग से कला उत्सव 2024 का आयोजन किया। ये कार्यक्रम सरकारी केंद्र हाई स्कूल पुलवामा में आयोजित हुआ, जिसमें जिले भर के छात्रों ने उत्साहपूर्वक भाग लिया। कला उत्सव 2024 का उद्देश्य छात्रों की कला प्रतिभा को मंच प्रदान करना था, जिसमें संगीत, नृत्य, नाटक और चित्रकला जैसे विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रम शामिल थे। अधिकारियों ने छात्रों में कलात्मक कौशल के विकास के महत्व पर जोर दिया और कहा कि इस तरह के आयोजन उनके समग्र विकास में सहायक है। कार्यक्रम का समापन प्रतिभागियों की शानदार प्रस्तुतियों के साथ हुआ, जिसने दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया। डोगरा फ्रंट ने आज जम्मू के रानी पार्क में अखनूर में हुए आतंकी हमले के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों ने पाकिस्तान के खिलाफ नाराजगी जताते हुए पाकिस्तान का झंडा जलाया और आतंकवाद के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की। संगठन के सदस्यों ने कहा कि इस तरह के हमलों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और सरकार से आतंकवाद के खिलाफ सख्त कदम उठाने का आग्रह किया। विजयपुर में कांग्रेस की समीक्षा समिति की बैठक हुई, जिसमें हाल ही में Jammu Kashmir विधानसभा चुनावों में कांग्रेस की हार के कारणों पर चर्चा की गई। कांग्रेस के चीफ प्रवक्ता रविंद्र शर्मा ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि पार्टी ने हार के कारणों का विश्लेषण करने के लिए समिति बनाई है और रिपोर्ट को केंद्र में भेजा जाएगा। उन्होंने आरोप लगाया कि भाजपा ने चुनाव में मतदाताओं के बीच शराब और पैसे का वितरण कर धांधली की और चुनाव आयोग से इसकी जांच की मांग की। शर्मा ने यह भी कहा कि भाजपा पाकिस्तान मुद्दे पर राजनीति करती है, जबकि पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने कभी पाकिस्तान का दौरा नहीं किया था। पूर्व भाजपा मंत्री चौधरी सुखनंदन कुमार ने जम्मू में मिठाई बनाने वाली इकाइयों की जांच के लिए अधिकारियों से आग्रह किया है कि जहां मिलावट वाला सामान इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि दिवाली के त्योहार से पहले मिठाई की गुणवत्ता सुनिश्चित करनी चाहिए, क्योंकि इस दौरान मिठाई की मांग में भारी वृद्धि होती है। सुखनंदन ने कहा कि सख्त निगरानी रखी जानी चाहिए, विशेषकर आरएसपुरा, मुट्ठी, सांबा और कठुआ जैसी मिठाई फैक्ट्रियों में। उन्होंने खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 के सख्त कार्यान्वयन की आवश्यकता पर बल दिया।
सुखनंदन ने सवाल उठाया कि कैसे मिठाई की फैक्ट्रियां सत्तर रुपए प्रति किलोग्राम लड्डू बेच सकती हैं, जबकि दुकान के मालिक उन्हें 200 से 400 रुपए प्रति किलोग्राम के ऊंचे दामों पर बेचते हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना ने आज बडगाम में डॉक्टर शाहनवाज के घर जाकर शोक संवेदना व्यक्त की। डॉक्टर शाहनवाज उन सात लोगों में शामिल थे जो हाल ही में गांदरबल में हुए आतंकवादी हमले में मारे गए। रैना ने शोक संतप्त परिवार के प्रति अपनी गहरी संवेदना व्यक्त करते हुए कहा कि इस दुखद घटना ने सभी को हिलाकर रख दिया है। उन्होंने सरकार से इस तरह के आतंकवादी हमलों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की अपील की। पटियाला हाउस कोर्ट ने अवामी इत्तेहाद पार्टी के अध्यक्ष और बारामूला से सांसद राशिद की जमानत याचिका पर निर्णय को टाल दिया है। अगली सुनवाई 19 नवंबर 2024 को निर्धारित की गई है, जिससे राशिद की जमानत का इंतजार और बढ़ गया है। राशिद को 2019 में राष्ट्रीय अन्वेषण एजेंसी द्वारा 2017 के आतंकवाद वित्त पोषण मामले में गैर कानूनी गतिविधियों अधिनियम के तहत गिरफ्तार किया गया था। उन्हें 7 सितंबर को अंतरिम जमानत दी गई थी, जो पहले 13 अक्टूबर और फिर 28 अक्टूबर तक बढ़ाई गई थी।